हेलो डियर, तो आप सभी जितने भी नर्सिंग के कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप सी ओ एच ओ की तैयारी करते हैं या फिर आप स्टाफ नर्स की किसी भी स्टेट की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप नर्सिंग ऑफिसर की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, या फिर अदरवाइज आप किसी भी स्टेट के कोई भी नर्सिंग या सेंट्रल गवर्नमेंट का भी नर्सिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो आपके किसी भी नर्सिंग एग्जाम में 60 से 70% क्वेश्चन जो होता है वह नर्सिंग से ही होता है। बाकी 30 से 40% जो होता है वह आपका कॉम्पिटिटिव लेवल का होता है। तो 60 से 70% अगर है तो ये बहुत बड़ा है। आप चाहें तो इसको पढ़ के ही जो है पास कर सकते हैं, किसी भी फाइट कर सकते हैं एग्जाम को। तो ऐसे में डेली शाम के शाम आपके लिए वीडियो लेकर आ रहे हैं। जो भी लोग हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले नर्सिंग के, वो आकर डेली शाम में अपना वीडियो को इवनिंग में देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं आज फिर से इस वीडियो को। चलिए, पहला है यहाँ पे प्रश्न आपके सामने में है, कहता है सूक्ष्म पोषक तत्व कौन सा है। मैंने आपको इस चैनल पर कितना बार बता चुका हूँ कि एक होता है आपका मैक्रोन्यूट्रिएंट, ठीक है, एक होता है मैक्रोन्यूट्रिएंट, एक होता है आपका माइक्रोन्यूट्रिएंट, ठीक है। तो माइक्रो वाला जो होता है वह बिल्कुल सूक्ष्म मात्रा में भोजन में उपस्थित होता है। माइक मैक्रो वाला होता है जो इस माइक्रो से ज़्यादा उपस्थित होता है भोजन में। तो कहीं ना कहीं सूक्ष्म पोषक यानी माइक्रो वाला है, तो इनमें से देख लीजिए विटामिन ऐसा है जो बहुत कम पाया जाता है फैट के तुलना में, प्रोटीन के तुलना में, कार्बोहाइड्रेट की तुलना में, ठीक है। तो इसमें से माइक्रो हो जाएगा, माइक्रो हो जाएगा ये तीनों, ठीक है, और माइक्रो हो जाएगा विटामिन, यानी सूक्ष्म पोषक तत्व माइक्रो न्यूट्रिएंट जो है आपके विटामिन हो गए, ओके। आगे है प्रश्न यहाँ पे, पानी में रासायनिक कोगुलेंट्स प्रयोग कर निकाला जाता है। कहता है कि पानी में हम रासायनिक कोगुलेंट का प्रयोग करके किसको निकालते हैं, तो जीवाणु को, वायरस को, मैलापन को और रेत को। तो आपको समझ में आना चाहिए कि पानी में हम जो है, पानी के जो फिल्ट्रेशन का प्रोसेस होता है उसमें एक स्टेप आपका कोगुलेशन का होता है, समझ गए, निस्यंदन का। अब इसमें होता यह है कि जो हम बाहर से कोई पदार्थ पानी में मिला देते हैं, घोल देते हैं, तो उसमें जो गंदापन होता है धीरे धीरे जो है वह कोगुलेंट के द्वारा जो है मैलापन नीचे बैठ जाता है और ऊपर पानी साफ दिखता है। तो ये मैलापन निकालने के काम में आता है, ओके। आगे हम लोग अब यहाँ पे बढ़ेंगे, आगे देखते हैं। आगे है तीसरा प्रश्न है आपके सामने आज का, स्वास्थ्य शिक्षा के लिए इस्तेमाल होने वाला एक फ्लैश कार्ड क्या है। आपको बता दें टीवी हो गया, रेडियो हो गया, ठीक है, ब्लैक बोर्ड हो गया, फ्लैश बोर्ड हो गया, पोस्टर हो गया, समझ गए ना, ये सब स्वास्थ्य शिक्षा का एक साधन है, समझ गए। तो इसीलिए जो फ्लैश कार्ड होता है इसका साइज किस आकार का होता है, फाइव इंटू ट्वेल्व इंच, ठीक है, ten into ten inch, ten into twelve inch और टेन इंटू एट इंच। तो जो फ्लैश कार्ड होता है स्वास्थ्य शिक्षा के लिए वह table into ten into twelve जो है इंच में आता है, ठीक है। चौथा प्रश्न है आपके सामने, सिर के जुओं को क्या कहा जाता है? सिर में जो जुआ हो जाता है, जिसको हम लोग जो है आम भाषा में कहते हैं सिर में जू हो जाना, उसको हम लोग क्या कहते हैं? पेडिकुलस कार्पोरिस कहते हैं, पेडिक्यूलस कैपिटिस कहते हैं, थीरस कहते हैं, एडेमिक टाइफस कहते हैं। तो सिर में जू जो होता है उसको पेडिक्यूलस कैपिटिस कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? पेडिक्यूलस कैपिटिस कहते हैं, ओके। आगे है पांचवा है, मस्तिष्क के प्रदाह को क्या कहते हैं? तो मस्तिष्क में जो इन्फ्लामेशन होता है, प्रदाह होता है, उससे हम लोग क्या कहते हैं? तो आपको पता है नेफ्राइटिस होता है नेफ्रॉन में, समझ गए, किडनी जो होता है नेफ्रॉन के इन्फ्लामेशन को हम लोग नेफ्राइटिस कहते हैं, तो ये तो होगा नहीं। मेनिंजाइटिस है, आपको पता है कि हमारा ब्रेन से लेकर और स्पाइनल को कवर कौन करता है? एक झिल्ली होता है मेनिंजिस, और वही मेनिंजिस जो है कवर करके रखता है ब्रेन से लेकर स्पाइनल को। तो उस मेनिंजिस में अगर इन्फ्लामेशन होता है कवर वाले में तो उससे मेनिंजाइटिस कहते हैं, तो ये भी नहीं होगा। अब ये जो एनसेफलाइटिस है, यह जो है आपका एनसेफलाइटिस जो होता है यह मस्तिष्क के सूजन को, प्रदाह को बताता है, तो राइट आंसर ये हो जाएगा। सिस्टाइटिस होता है, यह मूत्राशय के इन्फ्लामेशन को बताता है, समझ गए। आगे है, आगे अच्छा प्रश्न है, मेरुदंड की मध्य रेखा से बगल की ओर वक्रता को क्या कहते हैं? देखते होइएगा किसी को कुबर जो है, किसी को कुबर जो है देखते होइएगा पीठ जो है बाहर की तरफ निकला रहता है, किसी को जो है देखते होइएगा कि पीठ के बीच में जो है देखते होइएगा उसका पेट निकला रहता है, पीठ, पीठ के साइड से, बैक के साइड से धंसा हुआ रहता है अंदर की तरफ, ठीक है। तो ये जो होता है ये सब जो है आपके वक्रता जो है होता है। तो मेरुदंड की मध्य रेखा मतलब बीच वाला हिस्सा में और वह बगल की ओर वक्रता टाइप से बनाए रहता है, उसे स्केलियोसिस कहते हैं। यानी बीच वाला जो हिस्सा होता है और वह जो अगर वक्रता टाइप से ऐसे बनाया होता है, टेढ़ा हो गया रहता है, धंस गया रहता है अंदर बीच से, तो उसे स्कोलियोसिस कहते हैं। क्या कहते हैं? स्कोलियोसिस कहते हैं, ओके। आगे चलिए, यह एक कुनिर्माण होता है, ठीक है, यह एक कुनिर्माण होता है जिसमें मूत्र मार्ग की नलिका, नलिका सीसन की निचली सतह पर खुलता है। तो ये चाइल्ड हेल्थ का क्वेश्चन है। तो देखिए एक कुनिर्माण होता है, मूत्र मार्ग का समस्या होता है, ठीक है। जो सीसन, जो पेनिस का नली होता है, जो छिद्र होता है, वह जैसे ये पेनिस है, ठीक है, ये पेनिस है, तो पेनिस है, ये ऊपर वाला हिस्सा है और इसके नीचे वाला हिस्सा है, तो नीचे वाला यहाँ भी हो जाता है, यहाँ भी हो सकता है, नीचे भी हो सकता है। तो इससे हम लोग क्या कहते हैं, हाइपोस्पेडियास कहते हैं, निचले सतह पर छिद्र होता है। यह जो है कॉन्जेंटल डिसऑर्डर होता है, जन्मजात रोग होता है। ओके, आगे है माँ के स्तन में दूध बनने के लिए हार्मोन सहायता करता है। देखिए prolactin hormone, oxytocin, thyroxine, insulin. तो देखिए थायरोक्सिन तो होगा नहीं, इंसुलिन तो होगा नहीं। इंसुलिन मधुमेह के रोग के लिए उत्तरदायी होता है। यह जो है इंसुलिन जो है क्या करता है आपके बॉडी में ग्लूकोज के लेवल को नियंत्रित करता है। थायरोक्सिन जो है आपके बॉडी में जो थायराइड होता है उसको नियंत्रण करता है। ऑक्सीटोसिन भी जो है आपके दूध की क्रिया में भाग लेता है, लेकिन प्रोलैक्टिन जो है माँ के स्तन में दूध बनने के लिए उपयुक्त हार्मोन होता है प्रोलैक्टिन, ठीक है। और स्तन से दूध जो निक-, ए, मतलब भरपूर मात्रा में निकलता है तो वो जो है ऑक्सीटोसिन जो है प्रेरित करता है निकलने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ों को ध्यान में रखना है। आगे चलिए, आगे का प्रश्न है, कहता है यहाँ पे कि मासिक धर्म के साथ दर्द होना। देखिए दर्द होना या कठिनाई होना, मासिक धर्म में अगर दर्द होता हो या कठिनाई होता हो तो उसे हम लोग जो है डिसमेनोरिया कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? डिसमेनोरिया का मतलब होता है कि मासिक धर्म दर्द के साथ होना, ठीक है, या कठिनाई के साथ होना, तो वह डिसमेनोरिया हो जाएगा। अब याद कैसे रखिएगा, तो डी फोर होता है डिफिकल्ट और डी फोर होगा आपका क्या चीज़, डिसमेनोरिया, तो ये समझ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद होता है एमनोरिया होता है, ए फॉर अब्सेंस और ए फॉर एमनोरिया। तो अगर मासिक धर्म किसी का बिल्कुल नहीं हो रहा हो, बंद हो गया हो किसी महिला का या किसी लड़की का, तो उसे एमनोरिया कहेंगे। ओके, तो ये चीज़ें आप लोग समझ गए। आगे चलते हैं। आगे है प्रश्न, कोरियोंडर गोनाडोट्रोपिन उत्पन्न होता है कहाँ से? सी जी, ठीक है, सी जी कहता है क्रोनियोनिक, ठीक है ना, कोरियोनिक, कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन जो है हार्मोन है, यह कहाँ से उत्पन्न होता है? तो साइटोफाइब्रोब्लास्ट से होता है, थायराइड ग्रंथि से होता है, ओवरी से होता है, गर्भाशय से होता है। तो देखिए कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन जो होता है यह साइटोट्रोफोब्लास्ट से उत्पन्न होता है। बहुत वीवीआई क्वेश्चन है किसी भी कंपटीशन के लिए, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, दिमाग में रख लीजिए कि कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन जो होता है वह साइटोट्रोफोब्लास्ट से उत्पन्न होता है। ओके, ये हो गया। आगे का प्रश्न कहता है कि आठवें सप्ताह से आगे अत्यधिक रक्त संवहन के कारण योनि मार्ग के लेटरल फॉर्निस में बढ़ी हुई धड़कनें महसूस की जा सकती है, इसे क्या कहते हैं? देखिए ऐसे प्रश्न पूछेगा तो दिमाग में क्या रखना है, एक रखना है आठवें सप्ताह, ठीक है। उसके बाद लिखना है कि योनि मार्ग के लेटरल फॉर्निसेस, ठीक है, योनि मार्ग के लेटरल फॉर्निसेस जैसे ही आ जाएगा तो समझ जाइएगा कि ये पूछ रहा है कि योनि मार्ग के जो लेटरल फॉर्निसेज है इसमें रक्त अत्यधिक प्रवाह होने के कारण इसमें जो है बीट सुनाई पड़ती है, समझ गए। और यह कब होता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, तो इसे ओसियंडर चिन्ह कहते हैं। यह प्रेगनेंसी का एक साइन होता है। जब लगभग आठवें सप्ताह प्रेगनेंसी का हो जाता है तो वहाँ पे योनि मार्ग के आसपास एक जो है तनाव सा ब्लड अत्यधिक सर्कुलेट होने के कारण योनि मार्ग में लेटरल फॉर्निसेज जो होता है वहाँ पे एक तनाव बढ़ता है और वह महसूस किया जाता है धड़कन बीट के रूप में, और वह ओसिएंडर चिन्ह होता है, उसे ओसिएंडर साइन बोलते हैं। ओके, आगे है नाभि नाल में डैश होती है। नाभि नाल में यानी अम्बिलिकल कॉर्ड में बच्चा जो भ्रूण होता है गर्भ में, भ्रूण के जो नाभि होता है उससे लेकर जो फीमेल जो माता होती है उसके जो यूट्रस होता है, यूट्रस पर जो प्लेसेंटा आरोपित होता है, इस प्लेसेंटा से बच्चे के जो है बच्चा है, इस बच्चे के नाभि में जो है एक ज्वाइंट होता है और यही जो है इस नाभि नाल में कितने जो है आर्टरी और कितने वेन होते हैं बताना है। एक आर्टरी दो वेन गलत, दो आर्टरी एक वेन सही, ठीक है ना। तो जो नाभि नाल होता है अम्बिलिकल कॉर्ड, उसमें दो आर्टरी मतलब दो धमनियाँ और एक सीरा होता है, ठीक है, याद रखिए कुल तीन होता है। आगे है, कहता है यहाँ पे my dear कि क्लोरोप्रोमाजाइन, ठीक है, क्लोप्रोमाजाइन, ठीक है ना, क्लोप्रोमाजाइन एक है, क्या है, तो क्लोप्रोमाजाइन जो है यह एक प्रकार के क्या है, एंटी कन्वल्सन दवाई है, एंटी डिप्रेसेंट दवाई है, एंटी साइकोटिक दवाई है या एंटी एंजाइटी दवाई है। तो my dear क्लोप्रोमाजाइन एक प्रकार का एंटी साइकोटिक दवाई है, यह एक मनोरोधी दवाई है, ठीक है, मनो अवसाद रोधी दवाइयाँ हैं। एंटी डिप्रेसेंट नहीं होगा, कन्वल्सन नहीं होगा, एंजाइटी नहीं होगा, एंटी साइकोटिक होगा। ओके, आगे का प्रश्न है, दूसरे के भाषण की बारंबारता नकल करना संवर्धित करता है, या दूसरे के भाषण हो, दूसरे के बातचीत हो, दूसरे के शब्द हो, इन सभी चीज़ों का नकल करना क्या कहलाता है? इकोप्रेक्सिया, इकोलेलिया, स्टीरियोटाइप और ऑटोमेटिज्म, ठीक है, ऑटोमेटिज्म। तो आपको मैं बता दूं, आपको पढ़ा चुके हैं इकोप्रेक्सिया क्या होता है। तो इकोप्रेक्सिया में किसी के कामों को, किसी के हाव भाव को अगर आप नकल करते हैं तो इकोप्रेक्सिया होता है, ठीक है। किसी के एक्शन के रिपीट करते हैं तो इकोप्रेक्सिया। ओके, और अगर किसी के बातों को, किसी के शब्द के सुन के आप उसे रिपीट करते हैं तो वह शब्दानुक्रम यानी इकोलेलिया होगा। तो राइट आंसर यही होगा, ठीक है। आगे चलिए, आगे का प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है। अत्यधिक दिन के समय में नींद रहना कहा जाता है। दिन के समय अत्यधिक नींद रहना क्या कहलाता है? एमनेसिया होता है, मेमोरी लॉस होना। हाइपर एमनेसिया होता है, बहुत ज़्यादा भूलने लगना, ठीक है। पैरा एमनेसिया, पेरा, पैरामेनेसिया होता है, ठीक है, ये भी आपका मेमोरी से ही रिलेटेड है। जबकि एक है सोमनोलेंस, सोमनोलेंस होता है तंद्रा, मतलब बहुत ज़्यादा नींद की समस्या, ठीक है। ईसीटी जो होता है, ईसीटी का सबसे कॉमन साइड इफेक्ट क्या देखने को मिलता है? दुष्प्रभाव, उल्टी होना, सिर में, शरीर में दर्द यानी बॉडी एक, स्मृति लोप यानी एमनेसिया और फ्रैक्चर। तो ईसीटी के जो आम दुष्प्रभाव होते हैं वह सबसे जो ज़्यादा देखने को मिलते हैं फ्रैक्चर, ठीक है, फ्रैक्चर अस्थिभंग, ओके। और अस्थिभंग में जो है ईसीटी देना दुष्प्रभाव देता है, नहीं देना चाहिए। कंट्रा इंजेक्शन में सबसे कॉमन फ्रैक्चर होता है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे का प्रश्न है, यहाँ पे देख लीजिए आप लोग। प्रश्न है my dear कि नर्सिंग प्रक्रिया में नर्सिंग हस्तक्षेप का मतलब क्या है? नर्सिंग प्रोसेस, नर्सिंग प्रोसेस में नर्सिंग इंटरवेंशन का क्या मतलब होता है? डाटा इकट्ठा करना, नर्सिंग निदान बनाना, वास्तविक नर्सिंग देखभाल देना, देखभाल का आकलन करना। तो नर्सिंग प्रक्रिया में नर्सिंग इंटरवेंशन मतलब हस्तक्षेप का कारण, अ, मतलब होता है कि वास्तविक नर्सिंग देखभाल देना, मतलब गिविंग एक्चुअल नर्सिंग केयर। समझ रहे हैं चीज़ों को? चलिए आगे का प्रश्न है, उल्टी आने के आभास को क्या कहते हैं? उल्टी अगर किसी को आने वाला हो, नहीं कहते हैं जी मचलता है, उल्टी का मन हो रहा है, तो उसे क्या कहते हैं मेडिकल टर्म में? क्या हार्ट बर्न कहते हैं, सीने में जलन होना, पायूरिया, नौसिया, पायरोसिस। तो राइट आंसर होगा उल्टी में आभास होना, उल्टी का मन होना नौसिया कहलाता है, जी मचलना जिसको बोलते हैं, ठीक है। आगे का प्रश्न है, सेकेंड लास्ट है आज का प्रश्न का, मूत्र में शुगर की उपस्थिति को क्या कहते हैं? तो मूत्र में शुगर की उपस्थिति होना क्या ओलिगुरिया होता है, ग्लाइकोसुरिया, हेमेच्यूरिया, पायूरिया। तो डियर मूत्र में शुगर, मूत्र में शुगर आएगा मतलब डायबिटीज होगा, तो इस कंडीशन को हम लोग ग्लाइकोसुरिया कहते हैं, मतलब मूत्र में ग्लूकोज आना, ग्लाइकोसुरिया, ठीक है। ओलिगुरिया का मतलब होता है कि मूत्र का कम आना या मूत्र का कम बनना, ओलिगुरिया होता है। हेमेच्यूरिया होता है कि मूत्र में रक्त आना, ठीक है, हेमेच्यूरिया। और पायूरिया होता है मूत्र में पस आना, ठीक है, तो ये होता है पायूरिया, ओके।
आज का वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, श्वसन की क्रिया पूर्णतः रुक जाना क्या कहलाता है? किसी के श्वसन अगर कंप्लीटली रुक गया हो तो इस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं? यूपनिया कहते हैं, एपनिया कहते हैं, हाइपरनिया कहते हैं, टेकीपेनिया कहते हैं। तो सबसे पहले देखिए, टेकीपेनिया होते हैं श्वसन बहुत ज़्यादा तीव्र हो जाना, टेकीपेनिया। हाइपरपेनिया होता है कि श्वसन ज़्यादा होना, ठीक है, हाइपरपेनिया। एपनिया होता है बिल्कुल श्वसन नहीं होना। ए फॉर एब्सेंस और पिनिया वाला वर्ड आ जाएगा, समझ जाइएगा यह श्वसन को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। तो ए फॉर एब्सेंस यानी श्वसन की अनुपस्थित होना, एपनिया, और यूपनिया तो होगा नहीं, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने आपको 20 क्वेश्चन अच्छे से समझाने का प्रयास किया। अगर आप चाहते हैं इसी प्रकार के और अच्छे अच्छे प्रश्न हम डिस्कस करके बताएं तो कमेंट जरूर कीजिए। आप लोग पढ़िए, डेली शाम के शाम जो है आपके वीडियो आ जाएगा। आप लोग डेली जब भी समय मिलेगा, 24 घंटा फिर एक डलने के बाद फिर एक दिन के बाद ही डलेगा, तब तक उस बीच में जब भी समय मिलेगा आप लोग देखिएगा, ठीक है। जब भी अगर आप तैयारी करते हैं कंपटीशन का तो आपको तो पढ़ना पड़ेगा। तो एक दिन में अगर 20 क्वेश्चन पढ़ते हैं, 40-50 क्वेश्चन का नॉलेज होता है तो ज़रूर पढ़ना चाहिए। 20 क्वेश्चन हम लाए हैं, लेकिन इस 20 क्वेश्चन से आप लोग 35-40 क्वेश्चन जो है समझिए, तो आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए, शेयर भी करना चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा आप, धन्यवाद।